नमस्ते दोस्तों, हमारे special session to the point इंडियन पोल्टी में आज हम बात करेंगे परसनकाल की यानि क्यू सनवर की हम आपको बताएंगे कि भारतिय संसद में किस देश से लिया गया है परसनकाल और क्या है परसनकाल चलो शुरू करते हैं बारतिय संसद के दोनों सदनों, यानि लोकसभा और राज्यसभा में लोकित से जुड़े मुद्दों पर सरकार का ध्यान आकर्शित करने और उससे जवाव मांगने के लिए परसनकाल की युष्था की गई है पर्षनकाल के दोरान, कोई भी सदश से, सरकार से, जन हित के किसी भी मुद्दे पर मोखिक और लुखित जवाब मांग सकता है हम आपक बता दें, पर्षन काल में पर्षन पुछने का मूल उद्देस से, लोग महत्तव के मामले में जानकारी प्राप्त करना है हम आपको बता दें कि भारतिय संसत की परंपरा ब्रिटेन से ली गई है जब हमारा सयुधान बना था और ब्रिटेन की संसत ये परंपरा में है सदन जब भी मिलता है तो सबसे पहले उसका कारेकरम परसंकाल का होता है और परसंकाल एक घंटा के होता है यहीं से यह परंपरा हमारे देश में मिली गई है जब हमारे देश में 1902 में पहली बार चुनाव संपन हुई और लोकसभा और राजिसभा का गठन हुआ उसके तत्वस्चात यह परंपरा लोकसभा पहले लोगसभा और फिर राज्यसभा में सामिल की गई राज्यसभा में पहले परसंकाल आदे घंटे का होता था उसके बाद राज्यसभा और लोगसभा दोनों में परसंकाल एक घंटे का होने लग गया हम आपको बता दें, संसत्र का पहला घंटा परसंकाल के लिए होता है, लेकिन 2014 में परसंकाल का समय बदल दिया गया, राज्ये सबह में 11 बज़े के बज़ाई ये 12 बज़े से कर दिया गया, क्योंकि पहले दोनों ही सद्रों में परसंकाल 11 बज़े से 12 बज़े तक था, लेकि हबी कुछ पिछले सालों से इसमें बदलाव कर दिया गया है क्योंकि मंत्रियों का दोनुई जगह उपस्ते दोना मुश्किल था इसलिए लोग सभा में 11 से 12 और रद्य सभा में 12 से एक परसंकाल का समय कर दिया गया है आगे इस एक गंटे के दोरान संसद सदस से मंत्रियों से सवाल पूछते हैं अपने अपने मंत्राले के कामकार से सम्भंदित परसंदों को उत्र देना मंत्रियों का उत्रदायत होता है हम आपके बतादें परसन काल के दोरान निजी सजस्षस से भी पर्सन पुछे जा सकते हैं निजी सजस्षस से वो सजस्षस्य होता है जो मंतर नहीं होता अगर वो किसी क्यूस्षन के लिए उत्रदायत्तू है तो उसको जवाब देना पड़ेगा हम आपको बता दें परसनों के तीन परकार होते हैं तारंकित परसन वो परसन होते हैं जिनका उतर मोखिक दिया जाता है इसके बाद कोई पूरक परसन पुछिजाते हैं अगला ए तारंकित परसन एतारंकित परसनों के मामले में लिखित रिपोर्ट आउशक होती है इसलिए इनके बाद पूरग परसन नहीं पुछे जा सकते तीसरा परसन अलपसूसना परसन ये ऐसे परसन होते हैं जिनने कम से कम दस दिन का पूर नोटिस देकर पुछा जाता है इनका उत्तर भी मोखिक दिया जाता है हम आपको बता दें परसनकाल का अयोजन दोनों सद्मों में सतर के सभी दिनों में क्या जाता है परन्तु दो दिन परसनकाल नहीं होता जो कि एक अपवाद की रूप में पहले जब राष्ट्रपती दोनों सदनों के सांसदों को सम्मधित करता हूँ तब राष्ट्रपती अब दोनों सांसदों को सम्मधित कब करेगा राष्ट्रपती का बास्टन एक नई लोग सुभा की शुरुवात में और नए संसद वर्ष के पहले दिन होता है दूसरा जिस दिन वितमंत की बजट पेश करता है उस दिन भी संसे है परसंकाल अपसेंट होता है हम आपको बता दें, परसनकाल के बिना पूरू के सतर जो हैं, उनमें पूरू में भी राष्टिय आपात सीतियों के दोरान परसनकाल को स्थागित किया गया था, लेकिन हाली में पिछले साल मालसुन सतर के दोरान भी परसनकाल को स्थागित किया गया था, क्योंकि कोरोना पै